Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी के एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 3 India's defence system. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर वीडियो होने वाला है। एंड साथ ही मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो चैप्टर है जिसका नाम है Indian Defence system, आज हो जाएगा फाइनली 100% कंप्लीट, यानी कि लेक्चर नंबर 3 इस चैप्टर का आखिरी वीडियो होने वाला है। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक देख लेना। और आपको याद अगर दिला दूं कि यार हमने लेक्चर नंबर 2 और 1 यानी कि इसके पहले के दो लेक्चर्स जो है इस चैप्टर के वो कंप्लीट कर दिए, और जिसमें हमने बहुत सारे अच्छी चीज़ें एक्सप्लेन की है, जैसे कि डिफेंस सिस्टम क्या होता है, आर्मी नेवी एयरफोर्स क्या होते हैं, किस प्रकार कौन उसको मैनेज करता है, कमांडर कौन होता है, ये सभी चीज़ दोस्तों एक्सप्लेन किया है। तो अगर आपने नहीं देखा है ना वीडियो, तो सबसे पहले जाओ यार दोनों लेक्चर्स देख लो, बाद में ये लेक्चर नंबर 3 देख लेना, बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। और आज आखिरी लेक्चर है तो इसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बेसिकली आपको याद दिला दूं, अगर बता दूं कि हमारा जो डिफेंस सिस्टम है ये हमें क्यों चाहिए होता है, ताकि हम जो है किसी भी परेशानी से निजात पा सके, यानी कि एक तरीके से अगर हमें कुछ खतरा है तो उसको हम लोग सॉल्व कर सके। कुछ सिक्योरिटी पर्पस, जैसे हम लोग को सिक्योरिटी चाहिए होता है तो हम क्या करते हैं, सिक्योरिटी गार्ड को अप्लाई करते हैं। वैसे हमारे देश की सुरक्षा के लिए हमें क्या चाहिए, डिफेंस सिस्टम की चाहिए। और वही हम लोग आज पढ़ने वाले हैं कि क्या क्या चैलेंजेस है हमारे इंटरनल सिक्योरिटी या फिर एक्सटर्नल सिक्योरिटी या फिर ओवरऑल नेशनल सिक्योरिटी के लिए, ये हम डिस्कस करेंगे। तो एंड तक देख लेना वीडियो, और साथ में आप प्लेलिस्ट हमारे चेक कर सकते हो, क्योंकि प्लेलिस्ट में हमने बाकी जो सब्जेक्ट्स है आपके साइंस और मैथ्स, ये पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट कर रखा है हर स्टैंडर्ड के लिए, सेवन्थ एट नाइन टेंथ की मैं बात कर रहा हूं। एंड बाकी जो सब्जेक्ट्स है जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, ये जो है ये भी लगभग 50% से ज्यादा कंप्लीट है, तो आप चेकआउट कर लेना प्लेलिस्ट को। और साथ ही में इंग्लिश ग्रामर वगैरह एंड बाकी जो चीजें हैं वो भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। दो और चैनल है हमारे जिसका नाम है जे आर टॉक्स, जिसमें हम करियर गाइडेंस के वीडियोस अपलोड करते हैं ताकि आपको हेल्प हो जाए कि आपको बनना क्या है फ्यूचर में, आपको क्लियर गोल एक सेट हो जाए, वो देख लेना। मोटिवेशन वीडियोस भी है वहां पे। और साथ ही में जे आर व्लॉग्स है जिसमें हम व्लॉगिंग करते हैं। अभी अभी हम मनाली गए थे तो मनाली में भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हमने शूट किए, तो प्लीज़ जाके व्लॉगिंग देख लेना हमारा कैसे हमने किया है, बहुत अच्छा लगेगा आपको, ठीक है। थोड़ा माइंड रिफ्रेश करना भी इंपॉर्टेंट है ना दोस्तों, ठीक है, तो जरूर से आप चेकआउट कर सकते हो। चलिए आज आखिरी वीडियो इस चैप्टर का खत्म कर देते हैं चैप्टर को। तो सबसे पहले मैं हेडिंग डालूंगा, that is challenges in India security. क्या क्या इंडिया का जो सिक्योरिटी था, इंडिया का जो सिक्योरिटी सिस्टम है, ठीक है ना, इसमें क्या क्या चैलेंजेस आए ये हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली बात दोस्तों यहाँ पे देखो, अगर चैलेंज की मैं बात करूँ, चैलेंजेस की मैं बात करूँ, तो इंडिया जो है ना बेचारा बहुत परेशान देश है। क्यों परेशान देश में बोल रहा हूं? क्योंकि यार हमारे इंडिया में ना बाहर के दुश्मन तो है ही, लेकिन अंदर के भी दुश्मन है। और ये क्या हो क्या है, जैसे आप बोलोगे कि सर अंदर के दुश्मन कौन है, तो ऐसे बहुत सारे दुश्मन है, वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के थ्रू, तो आपको एंड तक देखना है। तो सबसे पहले देखना कि जैसे ही हमें आज़ादी मिली, आज़ादी के पहले तो चलो बहुत सारे दुश्मन थे, पता नहीं कौन कौन आया हम पे राज करके गए, कोई 100 साल, कोई 200 साल, कोई 500 साल, कोई 150 साल, अंग्रेज लास्ट में अंग्रेज आके रह के गए 150 साल।
आज़ादी मिल गई। आज़ादी मिलने के कुछ ही टाइम के बाद हमारा जो इंडिया था ना, उसको बहुत सारे धमकियां और बहुत सारी परेशानी का सामना तुरंत उठाना पड़ा। क्यों? क्योंकि हमारा एक फेवरेट देश है, हमारा जस्ट बाजू में एक देश है जिसको आप सभी जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से, इसका नाम है पाकिस्तान। ये हमारा ही एक तरीके से बोल सकते हो पार्ट था, हमारा ही हिस्सा ही था, हमसे ही निकला है, ठीक है ना, और हम पे ही दादागिरी दिखाता है। तो ये जो देश है पाकिस्तान, ठीक है, किसी भी कंट्री के बारे में बुरा नहीं बोलना चाहिए, कुछ लोग बुरे होते हैं, कंट्री तो कोई बुरा नहीं हो सकता। लेकिन कहने का मतलब क्या है कि जब हमारा इंडिया और पाकिस्तान अलग हुआ था जस्ट बिफोर द इंडिपेंडेंस, तो यहाँ पे क्या हो गया कि पाकिस्तान जो है ना कुछ मुद्दे से खुश नहीं था, लेकिन हम लोग ने जो उसको दिया था पाकिस्तान को वो बहुत ज़्यादा ही दिया था, ऐसा देखा जाए तो। तो स्टार्टिंग फ्रॉम द इंडिपेंडेंस अगर हम बात करें कि हमारे इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी को हमेशा धमकी मिलती थी और हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था। पाकिस्तान का हमेशा कभी बॉर्डर्स के लिए डिस्प्यूट्स करता था, कभी कश्मीर इश्यूज के वजह से डिस्प्यूट करता था, कभी टेररिस्ट वगैरह भेजता था। तो आप ये सब जानते हो, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा आतंकवादी जो प्रोड्यूस करता है देश, मुझे लगता है यही देश है, ठीक है ना। हर कंट्री में कहीं ना कहीं सब लोग इससे, ये देश से परेशान है, क्योंकि इन देश में आतंकवादी बहुत ज़्यादा पाले जाते हैं, ठीक है ना, सपोर्ट से, ठीक है। अब जो भी है ये तो आप सीधी बात मैं बोल रहा हूँ, जो भी है मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल रहा हूँ, इसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं, और ये आप सब लोग जानते होंगे। तो खासकर ये पाकिस्तान जो हो गया, बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट्स होने लगा था कश्मीर इश्यू के वजह से, ठीक है ना, पानी का शेयरिंग के वजह से, क्योंकि नदी जो होती है हमारी झेलम, चावी, चेनाब नदी, ये सब जो है हमारे इंडिया से ही होकर पाकिस्तान जाती थी। तो वाटर का शेयरिंग कैसे होगा उसके ऊपर भी बहुत सारे डिस्प्यूट्स होते थे। और बाद में इंडिया ने धीरे धीरे नेगोशिएट करके, बातचीत करके बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व किए। कभी कभी कुछ लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी, आपको पता ही है, बहुत सारे हमने पाकिस्तान के साथ लड़ाई लड़ी है, वॉर हुआ है। तो ये सब चीज़ के कारण धीरे धीरे सब चीज़ नॉर्मल हुआ। लेकिन उसी के साथ अगर हम बात करें कि इंडिया का पाकिस्तान के साथ कैसा रिलेशंस रहा है, कैसा निगोशिएशंस निगोशिएशंस रखा है, ये सब चीज़ें हम लोग और ज़्यादा आगे पढ़ने वाले हैं। चैप्टर जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो ऐसे ऐसे आपको हिस्ट्री में भी पता चलते जाएगा, और सिविक्स तो आप पढ़ ही रहे हो, यानी पॉलिटिकल साइंस तो आप पढ़ ही रहे हो, तो ये सब चीज़ें आपको पता चलती जाएगी। तो उसका कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपको धीरे धीरे सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं चैलेंजेस की, तो इतने सारे चैलेंजेस थी, उसी में एक और देश आता है मुंह उठा के, जिसका नाम है चाइना। और ये आप सब जानते होंगे कि ये देश भी है ना हमारे इंडिया से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, इंडिया को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देता है। कैसे देता है? अब कहीं ना कहीं ऊपर का जो पार्ट है हमारा, दैट इज हम लोग सीनो इंडियन बॉर्डर बोलते हैं, ठीक है ना। आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, सीनो इंडियन बॉर्डर, ठीक है। तो सीनो इंडियन बॉर्डर यानी कि जो हमारा चाइना और इंडिया के बीच का जो बॉर्डर है, उस बॉर्डर के लिए बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट्स होता है। लद्दाख रीजन के लिए बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट होता है, टिबेटियन रीजन के लिए बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट्स होता है। तो कहीं ना कहीं चाइना भी जो था ना वो इंडिया को बहुत ज़्यादा परेशान करता था, कभी बॉर्डर के वजह से, कभी इसके वजह से, तो बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। और इसी के लिए इसी के लिए यहाँ पे एक लड़ाई भी हमने लड़ी है 1962 में। अगर आपको पता होगा तो 1962 में इंडिया और चाइना का एक लड़ाई हुआ था, युद्ध हुआ था, ठीक है ना।
तो ये जो लड़ाई हुआ था इसमें बहुत सारी परेशानियां भी इंडिया को देखने मिली थी, ठीक है ना, कहीं ना कहीं। और इसके वजह से क्या हो गया था कि इंडिया का जो नाइबर्स जितने भी थे, ठीक है ना, अगर हम बात करें बांग्लादेश और आ, क्या बोलते हैं उसको, नेपाल हो गया या फिर श्रीलंका हो गया, इनसे हमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम कभी हुआ नहीं, कभी हुआ नहीं, मतलब बहुत रेयरली हुआ कुछ पॉलिटिकल या फिर कुछ आ, दूसरे मैटर की वजह से, लेकिन बॉर्डर्स की वजह से ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है ना इन देशों की वजह से हमें ज़्यादा देखने मिला, ठीक है ना। और इसी की वजह से खासकर एशिया में इनके वजह से बहुत ज़्यादा टेंशन का माहौल होता था, बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन हो जाता था इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर्स के वजह से। और इंडिया का सिक्योरिटी जो है ना, ये जो देश थे, ये जो कुछ कंट्रीज है, ये क्या कर रहे हैं, बाहर से प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि जो हमारा टेंशन है, ठीक है ना, जो हमारा थ्रेट है, जो हमको धमकी मिल रही है या फिर जो भी हमें परेशानियां देखने मिल रही है regarding the national security, regarding the India का सिक्योरिटी, तो ये सबसे ज्यादा हमें कहां से देखने मिला, एक्सटर्नल देखने मिला, ठीक है ना। एक्सटर्नल मतलब ये बाहर वाले देशों से। लेकिन एक चीज ये है कि एक्सटर्नल के अलावा हमारा इंडिया अंदर से भी परेशान था। जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बोला कि हमारा देश जो है बाहर देश वाले से ज्यादा परेशान नहीं है, अंदर से भी उतना ही परेशान है। कैसे? तो इंटरनली अगर मैं बात करूं तो इंटरनली भी बहुत ज्यादा हमारे देश को खतरा है, थ्रेट मिलते हैं, बहुत ज़्यादा नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर चैलेंज आ जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे टेररिज्म, ये आपको जानते होंगे कि आ, कैसा होता है ना कि बहुत सारे कंट्रीज जो है अपने अपने लोगों को कुछ ब्रेन वॉश करके, माइंड वॉश करके इंडिया में भेजे जाते हैं, कुछ इंडिया में ही मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। मैन्युफैक्चर करना यानी कि इंडिया के कोई लोग होते हैं, ठीक है ना। अक्सर हमने बहुत सारी चीज़ें सुने, केरला वगैरह साइड के भी बहुत सारे केसेस सुने हैं या फिर बहुत सारे अदर अदर स्टेट्स के बारे में सुने कि कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या करते हैं, ब्रेन वॉश करते हैं, जिसके वजह से क्या होता है कि किसी एक पर्टिकुलर इंसान के अंदर आप एक एक चीज डाल दो कि यार आपको ये काम करना है, तो वो कैसा ब्रेन वॉश हो जाता है कि आपको ये काम करना है मतलब आप करोगे। मैं बुरी बात कर रहा हूँ, अच्छी बात तो चलो जाने दो। जैसे कि एग्जांपल मैं देता हूँ कसाब का, तो कसाब वॉज ए वेरी लाइक बहुत ही यंग लड़का था यार, बीस बाईस साल का था शायद I guess, ठीक है ना, तो बहुत यंग लड़का था। अब बीस बाईस साल का लड़का जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा अकल नहीं होती है, बहुत ज़्यादा मतलब मेच्योर है, ठीक है, बीस बाईस साल का लड़का मतलब अकल आनी चाहिए, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होता जितना कि कोई छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस साल के बच्चे के पास होती है या फिर लड़के के पास होती है। तो उसको ब्रेन वॉश करके हमारे इंडिया में भेजा गया था with the help of sea route, हमारे मुंबई में आया, उसको बोला गया था कि आप अंधाधुंध गोलियां चलाओ, इसके वजह से आपको लाइक जन्नत नसीब होगा एंड ऑल, ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो है वो बोली गई थी, जिसके वजह से वो क्या हो गया, इंडिया में आया, उसने अंधाधुंध गोलियां चलाई, लोगों को परेशान किया। और ऐसा नहीं कसाब ने नहीं, उसके साथ और भी बहुत सारे साथी थे। तो इससे हुआ क्या, इससे मिला क्या, कुछ नहीं मिला, कुछ मासूम लोगों की जान गई, कुछ हुआ नहीं, लेकिन हमारे देश को एक सबसे बड़ा खतरा आया। तो ये खतरा जो था वो कहीं ना कहीं चलो बाहर से था आया, ठीक है, लेकिन इसी प्रकार हमारे देश में अंदर से भी खतरा होता है टेररिस्ट के रूप में, या फिर एक और बहुत अच्छा नाम है उसके लिए, दैट इज नक्सलिज्म, ठीक है ना। नक्सलिज्म आप जानते होंगे कि in the name of religion, in the name of caste, in the name of some different disputes, कुछ ऐसे ही इंडियंस भी होते हैं या फिर कुछ अंदर के ही लोग होते हैं जो नक्सलिज्म में आ जाते हैं। नक्सलाइट मूवमेंट आपको पता होगा, जो हमने हिस्ट्री में भी आपको पढ़ाया था, एक चैप्टर था अगर आपको याद होगा, थर्ड या फिर फोर्थ चैप्टर आई गेस, आप चेकआउट कर लेना, मैंने आपको एक पढ़ाया था। तो नक्सलाइट मूवमेंट था, उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था प्रॉपर तरीके से कि नक्सलाइट मूवमेंट जो है ये क्या है कि अंदर ही अंदर हमारे देश को खोखला बनाने की साजिश थी कि यार जो भी रिलीजन के लोग हैं या फिर जो थोड़े लोअर कास्ट के लोग हैं वो लोग अपना एक संगठन बना के अपने हक के लिए डिमांड कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं वो जो तरीका उन्होंने अपनाया था वो गलत था। आप सीधे रास्ते से अपनाओ, हो सकता है आपकी बातें सुनी जाए, आज नहीं सुनेंगे तो कल सुनेंगे, लेकिन आप जो तरीका अपना रहे हो, वायलेंस कर रहे हो और अंदर के ही लोगों को परेशान कर रहे हो, इससे हमारे देश को चैलेंज मिल रहा है, यानी देश को प्रॉब्लम हो रहा है और कहीं ना कहीं ये चीज़ गलत है। तो ये सभी चीज़ें होने लगी बहुत ज़्यादा और टेररिज्म जो है हमारे देश के लिए सबसे बड़ा चैलेंज के रूप में आ गया, ठीक है ना, इंडिया के इंटरनल सिक्योरिटी के लिए या फिर आप बोल सकते हो ओवरऑल सिक्योरिटी के लिए। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ गया ये चीज। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है दोस्तों ह्यूमन सिक्योरिटी। तो ह्यूमन सिक्योरिटी क्या है? ह्यूमन का मतलब इंसान होता है, सिक्योरिटी मतलब ऑब्वियसली रक्षा करना। तो ह्यूमन बीइंग जो होते हैं, देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है? अगर आप बोलोगे कि सर पैसा है, तो ये चीज गलत है। सबसे बड़ी चीज जो है इस दुनिया में वो है इंसानियत, ह्यूमैनिटी। तो अगर ह्यूमैनिटी जिंदा रहेगा, फॉर एग्जांपल सब लोग पैसे के पीछे ही भागेंगे तो ह्यूमैनिटी के पीछे कौन भागेगा? ठीक है, पैसे कमाना इज इंपॉर्टेंट, लेकिन एक एक पर्टिकुलर पैसे ही कमाना इंपॉर्टेंट है कि यार इतना कमा लो कि हम अपनी लाइफ अच्छी तरीके से जिए, कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई तकलीफ ना हो। लेकिन आप किसी को मार दोगे, किसी को ये कर दोगे, आपका ब्रेन वॉश किया जा रहा है, आप किसी को भी कर दोगे, तो ये चीज गलत हो जाती है। तो ह्यूमैनिटी को प्रोटेक्ट करना, तभी तो हमारा पृथ्वी रहेगा ना, हमारा अर्थ के ऊपर ह्यूमंस बीइंग अलाइव है। क्यों है? क्योंकि हम कभी कभी सोचते हैं इंसान के बारे में, अगर हमने नहीं सोचते हैं, अगर फॉर एग्जांपल इंडिया है या फिर कोई भी ऐसा देश है वो ऐसा सोचता, ठीक है लोग मर रहे मर रहे हैं तो हमको क्या करना है, हम अपना पैसा कमाएंगे, हम अपना पॉलिटिकल सिचुएशन करेंगे या फिर हम जो भी अपना करेंगे, हमको क्या करना है लोगों से मरने दो। कोई बॉम्ब फेंकता है दूसरा देश हम पे तो हमको क्या करना है, फेंकने दो, हम भी फेंक देंगे उनके ऊपर, हम भी वो हमारे पचास मारेंगे, हम उनके सौ मारेंगे। ऐसा होता है क्या? ये एक टाइम पे ऐसा सिचुएशन था कि लोग ऐसा सोचते थे यार, क्योंकि ह्यूमैनिटी इतना ज़्यादा, पहले लोग क्रूरता ज़्यादा थे, अभी लेकिन ह्यूमैनिटी लोगों के अंदर आ रहा है धीरे धीरे, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। ह्यूमन ह्यूमैनिटी होनी चाहिए, आप इंसान हो, आप जानवर नहीं हो कि आप बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, ठीक है ना। यानी कि इंसान भी होते हैं, आई मीन टू से जानवर भी होते हैं जो सुन सकते हैं, ठीक है, बोल भी सकते हैं, लेकिन उनका जो स्पीच होता है ना वो समझ में नहीं आता है हमको। वो भी अपने में आपस में कम्युनिकेशन करते होंगे, लेकिन हम क्या है, सोशल एनिमल है, हम लोग बात कर सकते हैं एक दूसरे से, एक दूसरे के फीलिंग्स को समझ सकते हैं with the help of some language. तो ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बात कर रहा हूँ? तो ह्यूमैनिटी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी कोल्ड वॉर हुए, जितने भी मतलब एक ही कोल्ड वॉर हुआ, तो अमेरिका और जो सोवियत यूनियन का जो चल रहा था कोल्ड वॉर, जैसे कोल्ड वॉर की अगर हम बात करें तो उसके बाद क्या हो गया कि नेशनल सिक्योरिटी जो था उसके ऊपर बहुत बड़ा एक चैलेंज भी आ गया था कि अलग अलग तरीके से, जैसे अंदर से कुछ नक्सलिज्म, टेररिस्ट का एक्टिविटीज हो रही थी, बाहर से भी बॉर्डर डिस्प्यूट्स हो रहे थे, तो ये सभी चैलेंज तो बहुत सारे आ रहे थे। लेकिन ह्यूमन की सिक्योरिटी को ध्यान में रखना, मद्देनजर रखना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एक, एक चैलेंज क्रिएट हो गया था पूरे कंट्री में कि हम अब, अब क्या करेंगे, हमारे इंसानों के ऊपर, हमारे लोगों के ऊपर ज्यादा फोकस करेंगे कि इनके ऊपर कैसे हम सिक्योरिटी प्रोवाइड करें। इंसान को कुछ नहीं होना चाहिए, हमारे देश के लोगों को कुछ नहीं होना चाहिए। बॉर्डर्स पे लोग लड़ा, जाके लड़ाई क्यों करते हैं? ये जो आर्मी वाले हैं, ये नेवी वाले हैं, दिन रात ठंडी ठंडी बर्फीली पहाड़ियों पे हमारी रक्ष, जाके बॉर्डर की रक्षा क्यों करते हैं? ताकि कुछ लोग जो पागल हैं वो हमारे देश में ना आ जाए और हमें इन मासूम लोगों को उड़ा ना दे। यही चीज़ के लिए वो लोग जाके मरते हैं ताकि हम लोग सुरक्षित रहें दोस्तों। तो इसके लिए मेरा एक बिग सैल्यूट है ऑल द डिफेंस, जो हमारे डिफेंस के लोग हैं, Indian army, navy, air force, जो हमारी रक्षा करते हैं। तो बहुत ही अच्छा प्राउड फील होता है कहीं ना कहीं। तो वो लोग वहाँ पे खड़े तभी तो यहाँ पे हम लोग सुकून से खड़े हैं ना, ये बात तो है। तो इसीलिए ह्यूमन सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हर चीज़ से आपको बचाना पड़ेगा और आपको एजुकेशन प्रोवाइड करना पड़ेगा और हेल्थ और डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। तो ये भी बहुत बड़ा एक चैलेंज था। और ह्यूमन सिक्योरिटी का जो कंसेप्ट है अगर हम बात करें तो ये बहुत पहले से ही यहाँ पे आ गया, जिसके वजह से आप लोग को ये लगना चाहिए कि यार आ, कैसे हम लोग एजुकेशन प्रोवाइड करें। एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे तो इलिटरेसी हटेगी और इलिटरेसी हटेगी तो लोग आसानी से जो ब्रेन वॉश कर पाएंगे। जैसे कि आप एक बच्चे हो, ठीक है ना, ठीक है ना, आप अगर नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो तो आपको थोड़ा बहुत तो अक्ल आ गया होगा। कल को आके कोई बोलेगा कि नहीं आपको क्या करना है, उस इंसान को उड़ा देना, तो आप उड़ा दोगे क्या? नहीं उड़ाओगे obviously, because you are a literate person, आप एडुकेटेड पर्सन हो, आपने नाइन्थ तक पढ़ाई कर ली यार, बहुत होता है नाइन्थ तक पढ़ाई। पहले के जमाने में लोग दूसरी तीसरी पढ़ते थे खाली, आप नाइन्थ तक पढ़ लिए, ठीक है, मतलब आपके पास एक थोड़ा समझ आ गया है, बेसिक नॉलेज आ गया है इंसानियत के बारे में, एक नॉर्मल लाइफ के बारे में, ठीक है। तो ये चीज़ ना हो, ह्यूमन का सिक्योरिटी प्रोटेक्टेड रहे, आप एक दूसरे को समझो, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये जो ह्यूमन सिक्योरिटी थे इसमें क्या क्या चैलेंजेस आए थे ये भी थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करना चाहेंगे आपके साथ। तो क्या क्या चैलेंजेस फेस करते हैं और या फिर क्या क्या देखने मिलते हैं ये हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो चैलेंजेस की अगर मैं बात करूं तो सबसे बड़ा जो ह्यूमन सिक्योरिटी का जो चैलेंज है वो है दोस्तों टेररिज्म। ये कहाँ गया टेररिस्ट एक्टिविटी, या फिर मैं इधर लिखता हूं यहाँ पे मैं टेररिज्म। तो टेररिज्म यानी कि क्या होता है दोस्तों, आतंकवाद। आतंकवाद एक ऐसा चीज़ है जो शायद कभी खत्म ना हो, क्योंकि जब तक कुछ लोग ऐसे रहेंगे जो जलन का भावना या फिर कुछ ऐसा दूसरा भावना रखेंगे, ठीक है, चाहे वो किसी भी चीज़ के लिए, चाहे वो पैसे के लिए हो, चाहे वो रिलीजन के लिए हो, चाहे वो जस्ट एक फ़न के लिए हो, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अलग अलग चीज़ों के लिए ब्रेन वॉश करते हैं लोगों का, एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करते हैं, बोलते हैं जाओ लोगों को मारो, क्या मिलता है करके, ये सब चीज़ें कुछ नहीं होता है। तो सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो क्या है, टेररिज्म है। अगर टेररिज्म जब तक है तब तक तो हर देश के ऊपर खतरा होगा ही, चाहे कोई भी देश हो। तो ये टेररिज्म को प्रोटेक्ट करना, चैलेंज करना, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। और ह्यूमन सिक्योरिटी को बचाना, ह्यूमन सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, इंसानियत को बचाना, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। दूसरा अगर मैं बात करूं, अंदर ही अंदर अगर बात करें तो ये तो चलो डिफेंस वगैरह की बात हो गई, लेकिन इसके अलावा एक कॉमन सा चैलेंज ये भी है कि हमें ह्यूमंस को बचाना है ना, तो ह्यूमंस को चलो हम बाहर से बचा लेंगे, अंदर से बचा लेंगे, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ह्यूमन को इससे कैसे बचाओगे, पॉल्यूशन, क्योंकि ये तो हम हम क्रिएट कर रहे हैं। तो पॉल्यूशन भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, ये तो बहुत अलग हो गया डिफेंस की बात से, ये बहुत अलग चीज़ हो गया, लेकिन कंपैरेटिवली अगर बात करें, इसको भी सोचने वाली बात है ना। अगर हम बात करते हैं इंसानियत को बचाना है, तो इंसानियत क्या सिर्फ बॉर्डर पे जाके अगर आप बचा लोगे तो ही बचेंगे क्या? नहीं ना, ऐसा नहीं है। आपको अंदर ही अंदर कुछ काम करना पड़ेगा कि आपको अपने देश का या फिर अपनी पृथ्वी का भी ख्याल रखना पड़ेगा। आप अगर ठीक है वहां से बच जा रहे हो, दूसरे देश से बच जा रहे हो, किसी आतंकवादी से बच जा रहे हो, लेकिन पॉल्यूशन ही आपके शहर में इतना है कि आप सांस लेने में आपको दिक्कत हो गई और आपको हार्ट अटैक्स आ गया या फिर अगर रेस्पिरेशन प्रॉब्लम हो गया या फिर कैंसर हो गया, उसी से मर गए आप, तो वो तो गलत है ना। तो पॉल्यूशन को भी कंट्रोल करना और बहुत सारी बीमारियां जो है, जैसे कि अगर बात करें हम लोग चिकनगुनिया, स्वाइन फ्लू, आजकल तो कोविड चला हुआ है, ठीक है ना, तो इससे प्रोटेक्ट करना अपने आप को, एड्स हो गया, ये सब जो कैंसर वगैरह, ये सब जो बीमारियां है ना, इससे अपने आप को बचाना ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हो गया है और ह्यूमन बींग्स को प्रोटेक्ट करना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया है इन सभी चीज़ से। और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसके ऊपर हमें इंसान लोग को सोचना चाहिए कि किस प्रकार चलो हम डिफेंस के हेल्प से हम अपने आप को बचा तो लेंगे, लेकिन अंदर ही अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके हेल्प से हमें अपने आप को खुद को बचाना है और इंसानियत को जिंदा रखना है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये सभी टॉपिक्स बहुत ही अच्छी से क्लियर हो गए होंगे। तो बस दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर वीडियो होता है समाप्त। एंड दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है, आई मीन टू से ये जो चैप्टर है जिसका नाम है India's Defence system, ये होता है टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। ठीक है, तो बस इतना ही। ऐसे ही आपके लिए और भी चैप्टर्स हम लेकर आते रहेंगे कंटिन्यूसली। आप लोग बस बने रहो हमारे साथ। बहुत सारे वीडियोस डेली अपलोड करते हैं हम लोग, और साथ ही में प्लेलिस्ट तो पूरा भरा पड़ा है, मोर देन फोर्टीन हंड्रेड वीडियोस प्रेजेंट है अलग अलग सब्जेक्ट्स के हर स्टैंडर्ड के लिए। प्लीज जाओ चेकआउट करो और शेयर कर देना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, ठीक है, लोगों को बताओ, ठीक है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा है, चैप्टर कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर देना अपने जितने भी फ्रेंड्स है, रिलेटिव्स है, अगर आपको इन्फॉर्म करना है लोगों को तो प्लीज़ शेयर करो ये वीडियो को। एंड uh, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। बहुत ही कम समय लगता है सब्सक्राइब करने में, एक सेकंड भी नहीं लगता है, एक बटन को क्लिक करना होता है बस, सब्सक्राइब कर देना। उसके बाजू में बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, क्योंकि तभी आपको जब भी हम लोग कोई वीडियोस अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। यह वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.